हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? और यहाँ हो रहे हैं शाम के छः बीस और मैं चल रही हूँ किचन में। तो मैं यहाँ किचन में आ गई हूँ और ये है लहसुन, अदरक, थोड़ी सी जीरा और हरी मिर्च। तो इसका मैं मतलब इसको मैं मिक्सर में पीस लूँगी, इसका पेस्ट बना लूँगी। और मैं ना आज बना रही हूँ वो चावल के फरे जो मैंने दाल भिगोए थे तो कल मैं नहीं बना पाई थी तो वही आज मैं बना रही हूँ। और आज है नौ जनवरी। तो यहाँ दाल जो मैंने भिगोए थे उसको वहाँ पे रखे हूँ और उसके साथ ही मैं बनाऊँगी खीर। तो बच्चों को मन था और पसंद भी है तो मैंने सोचा ये बना रही हूँ तो ये मन से ये लोग खा लेते हैं तो उसके साथ मैं क्या बनाऊँ तो मैंने सोचा चलो खीर ही बना देती हूँ। तो यहाँ देखिए चावल मैंने भिगो के रखे थे और ये चावल ना मैं एक ही बार नहीं डालती हूँ। इस खीर मैं जब बनाती हूँ ना तो तीन बार मैं करके डालती हूँ तो इससे खीर गाढ़ी बनती है। वैसे नया चावल है तो उसको तो एक ही बार डाल दीजिए तो अच्छी बनेगी, लेकिन फिर भी मैं तीन बार ही डालती हूँ। तो और पुरानी अगर चावल रहे ना तो ऐसे करके अगर आप तीन बार में डालते हैं, जैसे पहले बार पहली बार डालिए थोड़ी ज़्यादा करके, फिर जब वो वाली चावल हो जाती है ना तो फिर दूसरी बार डालिए, फिर जब दूसरी वाली हो जाती है चावल तब जाके फिर लास्ट में तीसरी बार डाल दीजिए। तो जब तक तीसरी वाली होगी ना तो पहली वाली एकदम से हो मतलब गल जाती है तो बहुत अच्छी गाढ़ी खीर बनती है इससे। तो मैं ऐसे ही बनाती हूँ, पुरानी चावल हो या नई चावल हो कभी कभी जल्दबाजी रहती है, नहीं मन होता है तब एक ही बार डाल देती हूँ, नहीं तो ऐसे ही मैं बनाती हूँ। और इधर मैं ना दाल को मिक्सर में पीस लूँगी तो जैसे जो मिर्चा, अदरक, लहसुन और जीरे का मैं जो पेस्ट बनाई थी ना उसी में मैं निकाली नहीं हूँ, उसी में फिर तुरंत मैं दाल भी डाल दी हूँ। और अब मैं इसमें थोड़ी सी पानी डाल के पीस लूँगी, क्योंकि बिना पानी का ये पीस भी नहीं पाता है। तो ये जो ये मैं चने के दाल की बनाती हूँ, बहुत लोग उड़द के दाल का भी बनाते हैं, लेकिन उड़द के दाल का नहीं हमें अच्छा लगता है, हम लोग चने के दाल का ही बनाते हैं। तो आप लोगों ने देखा उसमें मैं कुछ नहीं डाली हूँ, सिर्फ लहसुन था, मिर्चा और अदरक और थोड़ी सी जीरा। और उसके बाद से ना मैं इससे करके सब सब एक ही बार <clears throat> मतलब धीरे धीरे करके ऐसे सब पीस लूँगी। और पीसने के बाद मैं इसमें नमक, हल्दी, थोड़ी सी मतलब चुटकी भर गरम मसाला डाल देती हूँ। वैसे नहीं डालती हूँ लेकिन आज मैंने थोड़ी सी डाल दी है। और हींग मैंने इसमें डाली है लेकिन वो नहीं दिखा पाई थी, जैसे भूल गई थी ना तो बाद में मैं डाली थी। और धनिया पत्ता भी डाल दूँगी इसमें काट के। और ठंडी के मौसम में धनिया पत्ता की तो बातें अलग होती है, हर चीज़ में डालिए तो स्वाद ही बढ़ जाता है। तो मैं इसमें धनिया पत्ता भी डालूँगी, तो वही मैं बनाऊँगी आज। और जो आटा है ना मैंने बना एक बार और बनाया था, था पूड़ी, तो आप लोगों से बताया था, मतलब बहुत मोटा पिस गया, एकदम दरदरा है।
तो उसको ना मैं अगर जैसे आप चाहें तो उसको गर्म पानी में गैस पे रखें, वहीं पे जैसे हलवा बनाते हैं ना वैसे ही आप पका सकते हैं, लेकिन मैं वैसे नहीं करती हूँ। अगर वैसे आप नहीं कर पाते हैं ना तो पानी को खूब मतलब बॉयल कर लीजिए। खूब देर तक मतलब जब पानी खौलने लगे उसके बाद फिर आप गैस से उतार के आटे में मतलब डालिए तो वही काम करता है। तो अगर कितना भी मोटा अगर आटा रहता है ना दरदरा तो बहुत अच्छे से मतलब हो जाता है। तो मैं ऐसे ही करूँगी, गैस पे नहीं करूँगी क्योंकि बर्तन भी खाली नहीं थे। और इसमें जो जिसमें मैं खीर बना रही हूँ ना, इसी वाले भगोने में मैं बनाती हूँ, लेकिन ये खाली नहीं था ना तो अभी दूसरे में मैं बनाऊँगी। और अगर ना जैसे आटा अगर बहुत मोटा पिसा रहता है ना तो उसका फ़राब बनाएँगे ना तो फटने लगता है। अगर आप अच्छे से पानी मतलब बॉयल करके उसको नहीं करेंगे तो वो फटने लगता है। तो इसीलिए जैसे ना अगर आप जैसे डायरेक्ट ये मैं पानी गर्म कर रही हूँ, अगर मैं चाहूँ तो इसमें आटा डाल के गैस पे ही पका सकती हूँ, खूब अच्छे से हलवा जैसे हो जाएगा, लेकिन मैं वैसे नहीं करूँगी, ये छोटा पड़ जा रहा है, नहीं हो पाएगा। तो जिस देखिए पानी बहुत मतलब खूब बॉयल हो जाएगा तो ऐसे ही पानी अगर मैं उसमें करके डाल दूँगी ना तब भी आटा अच्छे से हो जाता है। तो मैं ऐसे ही करती हूँ और अभी देखिएगा आप, थोड़ा भी फटा नहीं था, बहुत अच्छे से बना था। और मैं ना बेल के नहीं बनाती हूँ, जैसे ऐसे ही हाथ से करके जल्दी जल्दी बना लेती हूँ और बहुत अच्छा भी होता है, पतला भी बनता है। तो जब तक इधर ये पानी बॉयल हो रहा था, पानी तो बॉयल हो ही गया था, तब तक मैं अपना खीर में डालने के लिए जो ड्राई फ्रूट थोड़ा बहुत है वो काट लूँगी। मैं डालती नहीं हूँ ऐसे खीर उर में, नहीं पसंद है मुझे और मेरी बेटी को, लेकिन बता मैंने बताया था आप लोग को, हस्बैंड को और बाबू को मेरे बहुत पसंद है, तो वो आज बोल रहा था डालने के लिए, तो मैंने सोचा चलो डाल देती हूँ। तो अब यहाँ देखिए मैं यहाँ पे बनाने आ गई थी और मैं इसको ना हाथ से ही करूँगी, अभी आप लोग देखिएगा। तो देखिए आटा कितना अच्छे से हो गया ना। अगर मैं बहुत मतलब पूरा उबला हुआ पानी खौलता हुआ नहीं डाली होती ना, वैसे थोड़ा गर्म करके डाल देती तो इतना अच्छा आटा नहीं हो पाता। तो यहाँ देखिए मैं मतलब बेलन से इसको नहीं करती हूँ, हाथ से ही कर लेती हूँ और ऐसे ना जल्दी हो जाता है फटाक से। वैसे बेलन से बेलती हूँ ना तो मतलब चिपक भी जाता है, हमसे नहीं मतलब मुझसे नहीं हो पाता है। तो मैं ऐसे हाथ से ही करके कर लेती हूँ और बहुत अच्छे से हो भी जाता है और जल्दी भी हो जाता है, मतलब मेरे ख्याल से, क्योंकि मैं ऐसे ही करती हूँ इसलिए मुझे लगता है कि हाँ ऐसे जल्दी हो जाता है। तो ये देखिए कितने अच्छे से हो गए हैं और ऐसे करके मैं एक एक करके सारा बना लेती हूँ।
और यहाँ देखिए मेरा बन गया है सारा एक बार के लिए। और इस ना जाली वाले बर्तन में अब नीचे थोड़ा सा मैंने तेल लगा दिया। तेल लगाने से ना ये आसानी से निकल जाते हैं। तो पानी मेरा उधर गर्म हो गया, जिसे पानी बॉयल होने के लिए रखी थी मैं। तो पानी गर्म, इसको भाप में पकाना होता है। बहुत लोग ना जिसे डायरेक्ट इसको पानी में भी बॉयल करते हैं, लेकिन मैं वैसे नहीं बनाती हूँ, मैं भाप में ही बनाती हूँ इसको। और ये जब बना लूँगी ना तो इसको मैं तलूँगी, तल के ही बच्चे पसंद करते हैं, तो वो लोग वैसे भी खाते हैं, ऐसी बात नहीं वैसे भी खा लेते हैं। जब तक तला हुआ नहीं मिलता है ना तब तक ऐसे ही चलता है इन लोगों का। तो इधर देखिए किसमें मैं पानी रखी थी, नहीं खाली था भगोना ना, तो इसीलिए स्टील वाले भगोने में जो है उसमें मैं पानी गर्म की थी, क्योंकि ये जो छन्नी है ना तो इस मतलब सब बर्तन पे नहीं आ पाता है, या तो इस पे आता है या तो उस पे आ गया था, तो उसी में मैं रख दी थी। और यहाँ आके ना ये बाबू कुछ बोल रहा था, तो आवाज़ भी शायद नहीं आ रही थी, तो मैंने म्यूट कर दिया था यहाँ पे। और देखिए एक बार के लिए मैं रख दी हूँ, और नहीं इधर से ना मतलब निकल रहा था भाप, तो मैं इसके ऊपर ये रख दी हूँ कि थोड़ा दबा रहेगा ना तो नहीं निकलेगा, हो जाएगा अच्छे से। तो जब तक वो हो रहा था ना तब तक मैं उधर जो बचा हुआ था वो भी बना ली थी, दो बार के लिए बस हुआ था। और उसके बाद से ना आटा आधा बच गया था, तो अभी आप लोग देखिएगा उसका मैं क्या बनाई हूँ। बहुत लोग बनाते होंगे। तो ये देखिए कितना अच्छे से हो गया है, फटा भी नहीं था बिल्कुल आटा, मतलब जितना दरदरा आटा था ना उस हिसाब से लग रहा था कि अच्छे से बनेगा नहीं। तो मैं पहले ऐसे देखिए, और ये देखिए जो आटा बता बचा था उसका मैंने क्या बनाया है। और ये बनाना मेरी बेटी को बहुत पसंद है, तो वही वो खड़ा होके बनवा रही थी। और इनका इधर चल रहा था खाने का, और तीखा लग गया था ना, थोड़ा तीखा हो गया था, तो ये खाने से ज़्यादा ना दो लेके गया था तभी से यही खा रहा था और पानी बार बार पी रहा था, तीखा ज़्यादा हो गया था। और जब तक इधर हो रहा था तब तब तक मैं इधर चना भिगो दूँगी। चना और वो सोया, चना, सोयाबीन और मूंगफली और मूंग मूंग है, तीनों मैं एक ही में मिक्स करके रख देती हूँ और भिगोती हूँ रात को। तो यहाँ देखिए यहाँ मेरा हो गया है दोनों। तो इसको ना चौवा चौवा फारा बोला जाता है, फारा तो आप लोग जानते ही हैं। तो उसके बाद से अब इसको थोड़ा सा ना तोड़ के मैं तल लूँगी। और उधर ना मैं गिलास में मैं मेथी भी भिगो दी थी थोड़ा सा, जैसे ना मेथी अगर आपकी कमर में मतलब दर्द है तो अगर आप रात को ना जैसे एक चम्मच मेथी रात को भिगो दीजिए और सुबह उसका पानी पी के और मेथी जो रहता है उसको खा लीजिए तो बहुत आराम मिलता है। तो वो काम मैंने कर दिया है, भिगो दिया, और मैं रोज़ रात को ही भिगोती हूँ। तो उसके बाद से मेरा काम हो गया था, भुन गए थे मेरे फरे भी भून गए थे और उधर मैंने साफ़ भी कर लिया था तो उसके बाद से कुछ बर्तन थे उसको मैं धुल लूँगी। और मेरी आदत है ना जैसे खाना बन जाता है ना तो तुरंत मैं पहले किचन ही साफ़ कर लेती हूँ, उसके बाद भी मैं, उसके बाद भी मैं खाती हूँ, क्योंकि खाने के बाद ना मुझसे नहीं हो पाता है, मन नहीं होता है, आलस आता है मुझे तो इसलिए मैं तुरंत मतलब और ना जैसे पड़ा रहता है ना तो मन भी नहीं होता मुझे खाने का तो जो खाना जो मैं बनाती हूँ तुरंत पहले मैं किचन साफ़ करती हूँ, उसके बाद फिर मैं खाती हूँ। तो इसलिए पहले मैं किचन से साफ़ कर लूँगी और उसके बाद से ना बच्चों को यहाँ दे दूँगी, अभी मैं नहीं खाऊँगी, थोड़ी देर बाद मैं बाद में खाऊँगी। तो बच्चों के लिए मैंने तल दिए थे, उन लोग को मैं दे देती हूँ, ये लोग अपना तब तक खाएँगे। और उसके बाद से मेरा जो भी फैला हुआ काम है, रात का जो ये लोग फैलाए रहते हैं उसको थोड़ा बहुत समेट लूँगी और समेटने के बाद उसके बाद से अभी हस्बैंड नहीं आए हैं ड्यूटी से। तो यहाँ देखिए ये ना मैं मतलब कपड़े मैं धुली थी ना तो जैसे मशीन में पानी रह जाता है तो उसको सूखने के लिए छोड़ दी थी और तब से लगाई भी नहीं थी। तो यहाँ पर मैं इसको लगा लूँगी, उसके बाद से और जो भी काम है उसको मैं कर लेती हूँ।
हेलो फ्रेंड्स, अभी हो रहे हैं रात के साढ़े आठ और वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो इसलिए मैं अपनी वीडियो को अब यहीं पे एंड करती हूँ। और मेरी वीडियो कैसी लगी आप लोग को ज़रूर बताइएगा और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर अच्छा लगे ना तो शेयर भी कर दीजिए और प्लीज़ मेरी वीडियो फुल वॉच किया करिए। तो चलिए मैं अपनी वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। तो फिर मैं आप लोगों से कल एक अच्छे से वीडियो के साथ मिलूँगी नए ब्लॉग के साथ। तो तब तक के लिए बाय। और बताइएगा मेरी रेसिपी कैसी लगी जो भी मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। तो बाय।